गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। जो हम आजकल Taxonomy की बात कर रहे हैं और फैमिलीज़ को पढ़ रहे हैं, तो अभी तक हमने काफ़ी फैमिलीज़ पढ़ ली हैं। उसी में एक आज नई फैमिली पढ़ रहे हैं हम लोग, Euphorbiaceae, जिसका नामकरण जो है वो जेसू ने किया था और इसको कॉमनली जो है Spurge Family के नाम से भी जाना जाता है दुनिया भर में। और ये फैमिली जो है बहुत ही इकोनॉमिकली इम्पॉर्टेंट फैमिली है और बहुत से ऐसे भी प्लांट हैं जो कि पॉइजनस प्लांट होते हैं। और इसके अलावा इसमें वेरिएशन भी काफ़ी मिल जाता है, चाहे वो हम लीफ की बात करें या हम इन्फ्लोरेसेंस की बात करें, इवन जो फ्लावर्स हैं उनकी भी बात करें, तो इसमें काफ़ी वेरिएशन हमें देखने को मिलता है। तो आज हम बात करेंगे इसी एक बहुत ही अच्छी और बहुत मतलब एक, एक ये कह सकते हैं कि बहुत बड़ी फैमिली है Euphorbiaceae, और इसके बारे में जानते हैं कि क्या-क्या इसमें हमें जानना है और क्या-क्या हुआ है अब तक। तो शुरू करते हैं Euphorbiaceae. सबसे पहले डिस्ट्रीब्यूशन, 321 जेनरा, 7770 स्पीशीज़। अब ये जो seven hundred seven thousand, uh, seventy species हैं, इसमें इंक्लूड हम करते हैं फाइलेंथेसी को। अब फाइलेंथेसी जो है वो फैमिली कभी बना दी गई थी अलग से और फाइलेंथस जो है उसमें डाल दिया गया था। कई जगह आप क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे अगर फाइलेंथस का, तो आपको वहाँ पर फैमिली फाइलेंथेसी लिखी मिलेगी। हालांकि इसमें अभी भी जो है ये विवाद का विषय है और बहुत से लोग इसको Euphorbiaceae में डालते हैं और बहुत से लोग इसको, अ, अभी भी फाइलेंथेसी में मानते हैं। अब क्या है और क्या हो सकता है, तो आगे जो एपीजी की अगली मीटिंग होगी उसमें पता चलेगा कि ये फाइलेंथेसी में जाएगा, अ, फाइलेंथस या फिर Euphorbiaceae में रहेगा। बहरहाल अगर हम आगे देखें तो डिस्ट्रीब्यूशन इसका देखते हैं तो ट्रॉपिकल एरियाज़ में, सब ट्रॉपिकल एरियाज़ में होता है और इंडिया में भी इसी तरह का क्लाइमेट है, तो यहाँ पर काफ़ी स्पीशीज़ हमें मिल जाती हैं। टेम्परेट रीजन में थोड़ा सा, अ, कम स्पीशीज़ हमें देखने को मिलती हैं इस पर्टिकुलर फैमिली की। तो ये ज़्यादातर जो है वो ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रेनी सीज़न में हमें ज़्यादा मिलने लगता है, जब ह्यूमिडिटी बढ़ती है और रेन्स होती हैं तो वहाँ पर हम देखते हैं कि इसके मेंबर्स इधर उधर ग्रो करने लगते हैं वाइल्ड हैबिटेट में, तो उसमें हम इसको देख सकते हैं अच्छे से। बाकी, अ, तो ऑर्नामेंटल बहुत से इसके प्लांट हैं जो कि लोग घरों में लगाते हैं और उसकी साल भर देखभाल भी करते हैं। इसमें पेड़ भी होते हैं, श्रब भी होते हैं और छोटे जो हर्बेशियस हैं वो भी होते हैं, तो तीनों कैटेगरी हैबिटेट की भी मिल जाती है। प्लेसमेंट देखा जाए तो प्लेसमेंट जो हम लोग Euphorbiaceae का देख रहे हैं, इसमें हम, अ, बेंथम हुकर को देखें तो उन्होंने यूनिसेक्सुअल बता दिया था, क्योंकि इसमें जो फ्लावर्स होते हैं यूनिसेक्सुअल होते हैं, तो इसका ऑर्डर उन्होंने सीरीज़ बताई थी जो बाद में ऑर्डर हो गया था, तो यूनिसेक्सुअल्स बता दिया था। उसके बाद, अ, तख्ताजान ने इसको यूफोरबियल्स में डाला, उससे पहले कंक्रिस्ट ने भी यूफोरबियल्स में इसको भेजा था।
डलग्रीन ने भी यूफोरबियल्स में रखा और थॉर्ने ने भी यूफोरबियल्स में रखा और एपीजी सिस्टम जो है वो इसको उनका ये कहना है कि मेलपीगियल्स ऑर्डर में जाना चाहिए ये। तो हालांकि इस पर कोई अभी कोई इतना फाइनल डिसीज़न हुआ नहीं है, क्योंकि मैंने शुरू में ही बताया कि काफ़ी डाउटफुल स्टेटस अभी भी रहता है इनके प्लांट्स का और इन पर्टिकुलर फैमिली का भी। तो आगे आने वक्त में एपीजी थर्ड या फोर्थ जो भी क्या इसमें इम्प्रूवमेंट करते हैं तो वो तो हमें जब अपडेट हम देखेंगे तब हमें पता चलेगा कि अगली मीटिंग इनकी कब होती है और कब ये इसका जो प्लेसमेंट है वो रिवाइज़ करते हैं। सेलिएंट फीचर तो इसमें क्या है कि बहुत कुछ ऐसा है जो दूसरी फैमिलीज़ में नहीं मिलता, तो वो इसके सेलिएंट फीचर हो जाते हैं। एक तो मिल्की लेटेक्स होता है, मिल्की लेटेक्स हालांकि एपोसाइनेसी भी मिलता है लेकिन यहाँ पर भी मिलता है। लीव्स जो हैं यूजुअली अल्टरनेट होती हैं, फ्लावर्स यूनिसेक्सुअल होते हैं जैसे कुकुरबिटेसी में होते हैं वैसे यहाँ पर भी होते हैं। कार्पल्स थ्री होते हैं, ओवरी सुपीरियर, अब कुकुरबिटेसी में ओवरी इंफीरियर होती है, यहाँ पर सुपीरियर होती है। बहुत कुछ मिलता है कुकुरबिटेसी से लेकिन यहाँ पर आकर ये फ़र्क कर जाता है कि यहाँ पर ओवरी सुपीरियर है। थ्री चैम्बर्ड होती है, ओव्यूल जो है वो कैरंकल बनाते हैं, ओव्यूल में कैरंकल पाया जाता है। तो ये कैरंकल क्या होता है इसके बारे में भी हम आगे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर आप एक ये जो इसका इन्फ्लोरेसेंस देख रहे हैं तो बहुत करेक्टरिस्टिक इन्फ्लोरेसेंस होता है और ये इसको कहते हैं साइथियम। तो ये बहुत बार सवाल इधर उधर आते रहते हैं कि साइथियम पुष्पक्रम किस में पाया जाता है, तो हमारा आंसर फिर होता है Euphorbiaceae. तो कभी-कभी वो प्लांट्स के नाम लिखे होते हैं, फैमिली नहीं लिखी होती, तो हमें पता होना चाहिए कि कौन सा प्लांट Euphorbiaceae का, उसी को हम टिक कर सकते हैं। अब बहुत से जनरा थे, बताए थे मैंने कि इसमें करीब सात हज़ार के आसपास इसमें आपको टेक्सा मिल रहे हैं। तो एक तो जो इसका मोस्ट कॉमन है जिसके नाम से फैमिली है, टाइप इसका जो जीनस है यूफोरबिया है, और इसमें इक्कीस सौ स्पीशीज़ हैं। अलग-अलग तरीके के आपको इसमें वेरिएशन मिल जाता है, तो बहुत ज़्यादा वेरिएशन वाला जीनस है यूफोरबिया। इसके अलावा क्रोटन है, सात सौ बीस स्पीशीज़ हैं, और ये हमने देखा हुआ है कि ऑर्नामेंटल के तौर पे हमारे घरों में या इधर उधर जितने भी ऑफिस और ये सारी चीज़ें होती हैं जहाँ पर लोग घूमने फिरने जाते हैं, बाग बगीचे पार्क हैं, वहाँ पर ये लगे रहते हैं। तो ये बहुत इनकी पत्तियाँ बहुत खूबसूरत सी होती हैं, बहुत कलरफुल होती हैं। तो ये एक ऑर्नामेंटल प्लांट की तरह इसकी बड़ी वैल्यू है क्रोटन की। फाइलेंथस, जिसके चक्कर में सारा कुछ चक्कर चल रहा था कि फाइलेंथेसी में जाएगा, Euphorbiaceae में जाएगा, कहाँ जाएगा कहाँ नहीं जाएगा। तो फाइलेंथस जो है वो इसमें फ़िलहाल अभी पाँच सौ स्पीशीज़ के साथ Euphorbiaceae में पड़ा हुआ है, और जब तक अगला रिवीजन नहीं होता तब तक हम इसे Euphorbiaceae में मानेंगे। कहीं कहीं हमें फाइलेंथेसी लिखा मिल जाएगा तो उसको भी हम आउटराइटली गलत नहीं कह सकते, क्योंकि वहाँ पर भी उनका भी अपना व्यू है, और जब हम कभी लिखते हैं तो हम कोट कर सकते हैं कि ये हमने इनमें देखा था। तो कभी जैसे टर्म आता है ना कि इन लगा देते हैं, कहीं पर भी कुछ कंफ्यूजन होता है तो हम इन लगा देते हैं। जैसे फाइलेंथेसी लिख रहे हैं तो फिर हम लिख दें इन, अब जहाँ से देखा वो साइट कर दीजिए, वो बुक हो या कुछ हो, वहाँ पे आप साइट कर सकते हैं।
एकलाइफा 350 स्पीशीज़ इसकी हैं और ये भी एक ऑर्नामेंटल प्लांट की तरह लग जाता है। हालांकि वाइल्ड प्लांट होता है, इसको ऑर्नामेंटल लोगों ने बना लिया है क्योंकि इसमें इन्फ्लोरेसेंस आप देखेंगे बड़ा अच्छा सा खूबसूरत सा निकलता है। ग्लोचिडियन ये अगला प्लांट है और इसमें आप ये करेक्टरिस्टिक इन्फ्लोरेसेंस देखते हैं और वहीं पर ही बीचों बीच में पत्तियां भी निकलती रहती हैं और साथ साथ इसमें फ्रूटिंग भी होती रहती है, तो ये बड़ा करेक्टरिस्टिक होता है। ग्लोचिडियन 300 स्पीशीज़ इसकी मिल जाती हैं और इस तरह से ये पहचान का कारण भी बन जाता है कि बीचों बीच में आप इसमें फ्रूट्स देख लेते हैं। एंटीडेस्मा है, इसमें 140 स्पीशीज़ हैं, ये भी वाइल्ड प्लांट ग्रो करता है और ये इन्फ्लोरेसेंस है। जैसे एकलाइफा में था वैसे ही इसमें भी है। एकलाइफा में रेड कलर का होता है, इसमें जो है आपको एक ग्रीनिश येलो टाइप का इन्फ्लोरेसेंस दिखता है। मैनी हॉट, मैनी हॉट प्लांट भी ऑर्नामेंटल प्लांट की तरह लोग लगाते हैं, हालांकि अब इसमें इसको रबर के सोर्स पर भी देखा जा रहा है, रबर प्रोड्यूसिंग प्लांट भी देखा इसको मानते हैं मैनी हॉट को। 160 स्पीशीज़ हैं इसमें और ये छोटे ट्री से लेके बड़ा ट्री तक मिल सकता है, तो ये भी एक इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट प्लांट है इस पर्टिकुलर Euphorbiaceae फैमिली का। इसके अलावा जेट्रोफा है जिसको कि बायोफ्यूल के तौर पर बहुत ज़्यादा यूज़ करा जा रहा है और बहुत बड़ा ये एक ऑप्शन बन के उभरा है। आसानी से ग्रो हो जाता है और तेज़ी से ग्रो करता है, जिसकी वजह से बायोफ्यूल प्रोडक्शन इसमें हमें अच्छा मिल सकता है जेट्रोफा। और आप कभी भी बायोफ्यूल्स वगैरह की बात करेंगे तो वहाँ जो प्लांट Euphorbiaceae का एक आता है उसमें जेट्रोफा ज़रूर उसमें उसका जिक्र होता है। तो ये भी कमर्शियली बहुत इंपॉर्टेंट प्लांट है। दोनों ही दोनों प्लांट जो हैं इनकी इकोनॉमिकल वैल्यू बहुत ज़्यादा है, मैनीहॉट एंड जेट्रोफा की। डिस्क्रिप्शन अगर ओवरऑल देखें तो हर्बेशियस प्लांट भी होते हैं, जैसा मैंने बताया था सभी इसमें मिल जाते हैं, हर्बी हर्ब भी मिल जाते हैं जैसे यूफोर्बिया है, फाइलेंथस है, हर्बेशियस प्लांट है। श्रब भी मिलते हैं जैसे एकेलाइफा है, ट्री भी मिलते हैं हेविया ब्राज़िलेंसिस जो कि रबड़ का बहुत बड़ा सोर्स है हेविया ब्राज़िलेंसिस। आप शुरू से जब से आप पढ़ रहे होंगे बॉटनी आपको थोड़ी समझ आई होगी तब से हेविया ब्राज़िलेंसिस का नाम आप सुनते हैं। और ये यहाँ पे इसका एक पिक लगा हुआ है जिसमें आप देख रहे हैं पूरे पूरे जंगल इसके लगा दिए जाते हैं और कल्टीवेट किया जाता है क्योंकि इससे हमें बहुत कीमती जो रबर है वो मिलता है। और इस प्लांट का कोई अभी तक इतना अच्छा ऑप्शन नहीं मिल पाया कि हेविया ब्राज़िलेंसिस को रबर प्रोड्यूसिंग प्लांट के तौर पर इसको हम रिप्लेस कर पाएँ। बहुत ही कमर्शियली इंपॉर्टेंट प्लांट है हेविया ब्राज़िलेंसिस जो कि ट्री फॉर्म में होता है। और इसमें सभी में जो है वो ज़्यादातर प्लांट में मिल्की लेटेक्स मिलता है और कभी-कभी जो है प्लांट सकुलेंट होते हैं जैसे कैक्टस आपने देखा उस तरह के सकुलेंट्स होते हैं। और प्लांट में यूजुअली पॉइजनस होते हैं। जो मिल्की लेटेक्स होता है ये काफ़ी पॉइजनस होता है और आप देखेंगे कि इसकी पत्तियां वगैरह भी जानवर जो ग्रेजिंग करने वाले जानवर हैं जो पत्ते वगैरह खाते हैं तो वो आप देखेंगे कि ये इन प्लांट्स को टच नहीं करते हैं।
क्योंकि उनको पता है कि समझ उनको हो जाती है, उनकी जो सूंघने की ताकत है या जो भी कुछ है उनके अंदर जो टैलेंट उनका अपना होता है उसके हिसाब से वो चुन लेते हैं कि क्या चीज़ खानी है क्या चीज़ नहीं खानी है। तो अक्सर ये होता है कि जानवर जो नहीं खाते तो इंसान भी उसे नहीं खाते हैं, क्योंकि आप कभी एथनोबायोलॉजी पढ़ेंगे तो वहाँ पर आप देखेंगे कि इंसानों ने चीज़ों को खाना जो है वो बंदरों से सीखा कि जो बंदर खाते थे उसके बाद इंसानों को लगा कि ये चीज़ें ये भी खा रहे हैं और थोड़े बहुत हमसे मिलते जुलते भी हैं तो हम भी ये खा सकते हैं। तो उस वक्त जो भी शुरुआती इंसान थे उन्होंने जानवरों से ही सीखा और उसके बाद वो चीज़ें जो जानवर खा रहे थे उनको उन्होंने खुद भी खाना शुरू किया। तो ये भी एक इंडिकेशन अच्छा दिया कुदरत ने, और इंसान की समझ के साथ ये उनको पता चलता चला गया कि कौन सी चीज़ें खानी है कौन सी चीज़ें नहीं खानी है। तो यहाँ पर ये चीज़ें जानवर नहीं खाते क्योंकि ये पॉइजनस होती हैं। लीव्स की बात करें, बहुत वेरिएशन इसमें मिलता है। लीव्स अल्टरनेट होती हैं, रेयरली अपोजिट हो सकती हैं। तो अल्टरनेट का तो पता है, अपोजिट भी आपको पता है। एग्जाम्पल आप उसमें देख लीजिए, यूफोरबिया है जिसमें पहले आपको तस्वीर दिखाई थी, और एक्सोकेरिया है। इसके अलावा वर्ल में भी मिल जाती हैं, जैसे कि मिशोडॉन है, इसमें वर्ल भी लीव्स होती हैं, समटाइम मॉडिफाइड इनटू स्पाइन, कभी-कभी स्पाइन की तरह भी हो जाती हैं, जैसे कि कैक्टस में हो जाती हैं वैसे यहाँ हो जाती हैं। सिंपल और पामेट दोनों ही होती हैं। सिंपल सीधी सीधी पत्तियां भी हो सकती हैं, जैसे यहाँ आप देख रहे हैं सीधी पत्तियां हैं। पामेट भी हो सकती हैं कि हथेली की तरह पामेटली लोब्ड हों। रेटिकुलेट होती हैं, इसमें वेनेशन और स्टिप्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। समटाइम्स जो स्टिप्यूल्स होते हैं वो स्पाइन में बदल जाते हैं, जैसे यूफोरबिया मिली है। ये यूफोरबिया मिली का प्लांट आप देखें तो इसमें स्टिप्यूल की जगह पर इस तरह से कांटे निकले होते हैं। तो ये एक इसका करेक्टर है यूफोरबिया मिली का, ग्लैंडुलर और रेयरली एब्सेंट, और कभी-कभी जो है उसमें ग्लैंड्स पाई जाती हैं, और बहुत कम ऐसा होता है कि प्लांट में लीफ आपको ना मिले। तो बहुत ज़्यादा वेरिएशन लीफ के केस में होता है यहाँ पर Euphorbiaceae में। तो ये मिशोडॉन है जहाँ पर आपको बता रहे थे वर्ल में मिल रही हैं। तो ये देखिए, ये एक ही जगह से इधर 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 सब तरफ पत्तियाँ निकल रही हैं, तो ये वर्ल में हो गई। यूफोरबिया मिली जिसकी बात कर रहे थे, यहाँ पर आप देखें ये ढेरों कांटे यहाँ पर हैं, तो वो मॉडिफिकेशन हो गया और यहाँ पर इस तरह के स्पाइंस बन जाते हैं। तो ये इसको दूर से ही देख के आप पहचान जाते हैं कि यूफोरबिया मिली है, क्योंकि इसके जो स्टेम है उसमें बहुत से कांटे होते हैं जो कि मॉडिफिकेशन होता है। इन्फ्लोरेसेंस, इसमें कुछ बहुत ही करेक्टरिस्टिक इन्फ्लोरेसेंस जिसको कि कहते हैं साइथियम। ये इसमें वही जो शुरू मैंने किया था कि बहुत ज़्यादा सवाल पूछा जाता है साइथियम क्या होता है। तो इसमें इन्फ्लोरेसेंस बहुत टाइप का होता है और कॉमनली जो है वो साइथियम होता है जो कि कप शेप्ड होता है, हैविंग कप शेप इन्वॉल्यूकर, एक इन्वॉल्यूकर होता है जैसे कि आप ये देख रहे हैं। मान लीजिए कि ये एक इन्वॉल्यूकर बन गया। इन्वॉल्यूकर वो होती है जो कवरिंग होती है फ्लावर की।
तो इन्वॉल्यूकर हो गया, उसके बाद usually five nectaries along the rim of the enclosing numerous male flower. अब इसमें क्या होता है कि यहाँ पर कुछ नेक्टरीज भी पाई जाती हैं और मेल फ्लावर भी, जो कि सिर्फ स्टेम से डिनोट होते हैं, सिर्फ जो स्टेमन होते हैं वही दिखते हैं, उसमें और कुछ नहीं दिखता है। तो ये मेल फ्लावर इस तरह से निकल गए, बीच बीच में नेक्टरीज हैं और इसी के बीच में से आप एक फीमेल फ्लावर को निकला हुआ देखते हैं जो कि साइज़ में बड़ा होता है इस तरह से। तो जो मैं बना रहा हूँ वो यहाँ बना हुआ है, आप देख सकते हैं कि ये बड़ा वाला फीमेल फ्लावर है, इसके ये आपको स्टाइल दिख रहे हैं क्योंकि ये थ्री चैम्बर्ड होता है तो तीन यहाँ पर हमें दिखते हैं, थ्री। और ये इसका स्टॉक देख रहे हैं तो ये काफ़ी बड़ा है, जबकि जो मेल फ्लावर होते हैं वो आप देखिए कि बहुत छोटे छोटे हैं और इसके चारों तरफ ही होते हैं। अगर हम इसको थोड़ा इसमें नीचे की तरफ देखेंगे तो हमें यहाँ पर, यहाँ पर इसके अंदर चारों तरफ मेल फ्लावर नज़र आ जाते हैं और साथ में नेक्टरीज भी इसमें पाई जाती हैं। तो ये इसमें जो इस तरह का करेक्टर होता है इसको कहते हैं साइथियम के, जहाँ पर सिंगल एक सिंगल फीमेल फ्लावर बड़ा सा है सेंटर में और उसके चारों तरफ मेल फ्लावर्स हैं बहुत से, साथ में नेक्टरीज हैं और सारा जो सारा स्ट्रक्चर है वो इन्वॉल्यूकर से कवर हो रहा है। तो इसको क्या बोलेंगे, साइथियम बोलेंगे। और तो इसमें क्या होगा कि फिर जो इसमें अरेंजमेंट होता है वो होता तो साइम टाइप का है लेकिन स्कॉर्पियोड होता है। तो ये स्कॉर्पियोड इस तरह से हमें बताते हैं कि इस तरह से मिलेगा आपको, एक मेल फ्लावर यहाँ हो गया, एक यहाँ हो गया, एक यहाँ हो गया। तो ऐसे रिंग में लगे हुए नहीं होते हैं और जिगजैग लगे होते हैं, इसको कहते हैं स्कॉर्पियोड। विदाउट पेरियंथ, पेरियंथ इसमें नहीं होता, कोई भी टेपल एपल नहीं होता, ना सेपल होते ना पेटल होते हैं और टेपल भी नहीं होते। तो सिर्फ एक कवरिंग है जिसको हम बोलते हैं इनवॉल्यूकर। तो इनवॉल्यूकर यहाँ पर याद रखना है कि इसमें जो कवरिंग जो हमें दिखती है वो कोई टेपल नहीं है बल्कि इनवॉल्यूकर है, ये बिल्कुल टेपल के भी बाहर की चीज़ होती है। और फीमेल फ्लावर सिंगल सेंटर में होता है और कभी-कभी जो है वो रेसीम होता है, जैसे क्रोटन में रेसीम होता है और रिसिनस में पैनिकल होता है। तो ये एग्जाम्पल याद रखने हैं कि यूजुअली तो साइथियम है, क्रोटन में रेसीम हो गया और रिसिनस में पैनिकल हो गया। और बेसिकली जो है वो हमें इसको हमेशा याद रखना है साइथियम। जो सवाल ज़्यादातर आते हैं वो इसी से आते हैं कि साइथियम पुष्पक्रम क्या होता है, तब हमें बताना पड़ता है और इस तरह का जो डायग्राम है वो हमें बनाना पड़ेगा। फ्लावर की बात करें तो फ्लावर यूनिसेक्सुअल है, ये ऑर्डर का करेक्टर है, तो इसीलिए इसका कभी जो था यूनिसेक्सुअल ऑर्डर डाल दिया गया था, तो इसमें कहीं पर भी कोई परिवर्तन आपको नहीं मिलेगा। अब ये मोनोशियस कंडीशन भी हो सकती है, डायोशियस भी हो सकती है, प्लांट अलग-अलग भी हो सकते हैं, प्लांट एक भी हो सकते हैं, एक ही प्लांट पे दो अलग-अलग फ्लावर भी मिल सकते हैं। तो इस तरह की कंडीशन इसमें देखने को मिलती है। एक्टिनोमॉर्फिक होते हैं, हाइपोगाइनस होते हैं। तो दोनों ही करेक्टर क्या है, ये एक प्रिमिटिव करेक्टर होते हैं। यूनिसेक्सुअल एक एडवांस करेक्टर है।
पेरियंथ, पेरियंथ क्योंकि यहाँ पर सेपल और पेटल नहीं होते, यहाँ जो कवरिंग होती है उसको हम पेरियंथ कहते हैं। और पेरियंथ क्या होता है कि पेरियंथ में जो भी चीज़ पाई जाती है उनको हम टेपल्स कहते हैं, तो उनकी नंबर हम गिन लेते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि perianth usually with five tepals. अब ये रिप्रेजेंट क्या करते हैं, सेपल्स को करते हैं, क्योंकि पेटल्स तो होते ही नहीं है। तो जो सेपल हैं वही फॉर्म कर लेते हैं टेपल्स। लेकिन हम सेपल को टेपल क्यों कह रहे हैं, तब कहते हैं जब पेटल्स वहाँ पर एबसेंट हो। अगर पेटल्स हमें ना मिले तो जो सेपल वाला पार्ट होता है वो हम टेपल्स कहते हैं और फिर उन्हीं को गिन लेते हैं कि कितने टेपल्स हैं। और ये पूरा जो स्ट्रक्चर है इसको हम बोलते हैं perianth. Rarely six in two whorl जैसे फाइलेंथस में होते हैं, एबसेंट भी हो सकते हैं, यूफोर्बिया में होते ही नहीं है। जो साइथियम है इसमें अभी आपने अभी पिछली स्लाइड में ही देखा था कि वहाँ पर नहीं था और इन्वॉल्यूकर था, ना कि टेपल थे। Petal usually absent but present in jatropha. अब जहाँ कंडीशन जो थोड़ी बहुत वेरिएट कर रही है वो जटरोफा, एलुराइट्स, यहाँ पर जो है फ्री और कोनेट मिल जाते हैं और इनमें जो है वो आपको पेटल्स मिल जाते हैं। तो दो प्लांट ऐसे हैं जटरोफा और एलुराइट्स जहाँ पर हमें जो कोरेला कोरोला है वो मिल जाता है, अदरवाइज कोरोला यूजुअली एब्सेंट होता है। एंड्रोशियम, एंड्रोशियम एक स्टेमन का हो सकता है, सिर्फ एक स्टेमन यूफोर्बिया के केस में। थ्री हो सकते हैं, फ्यूज्ड हो सकते हैं फाइलेंथस के केस में, फाइव हो सकते हैं ब्राइडेलिया के केस में, बहुत से हो सकते हैं ट्रिविया के केस में, सम टाइम पॉलीएडल्फस हो सकते हैं, और पॉलीएडल्फस का मतलब बहुत से हैं और फ्री फ्री हैं, और उसमें ब्रांचिंग भी हो सकती है, जैसे कि रिसिनस में पाए जाते हैं, जो अभी प्लांट हम डिटेल में पढ़ेंगे वहाँ पर इस बात को हम दोबारा से पढ़ेंगे। एंथर्स जो हैं वो बाईथिकस होते हैं और सम टाइम बहुत कम ऐसा होता है मोनोथिकस होते हैं जो रिसिनस में मिलता है। और रिसिनस में ये मोनोथिकस इसलिए हो जाते हैं क्योंकि बनते तो वो बाईथिकस हैं लेकिन स्प्लिट कर जाते हैं, तो स्प्लिट करने के बाद जो है वो मोनोथिकस कंडीशन हमें मिल जाती है। तो होते तो वो यूजुअली जो उनकी फॉर्मेशन है वो बाईथिकस की तरह होती है, लेकिन स्प्लिटिंग की वजह से जब हमें वो मिलते हैं तो हमें मोनोथिकस के फॉर्म में मिलते हैं। डेहिसेंस लॉन्गिट्यूडनल होता है, ये कॉमन करेक्टर हो गया। और रिसिनस को तो भी हम डिटेल में पढ़ेंगे, वहाँ पर ये सारी चीज़ें हम फिर से एक बार देखेंगे। गाइनोशियम थ्री यूनाइटेड कार्पल्स होते हैं, तो तीन तो है ये, ट्राई कार्पलरी और सिनकार्पस कंडीशन हो गई। कभी-कभी जो है वो चार से ज़्यादा भी हो सकते हैं। ओवरी सुपीरियर होती है, इसमें कोई, कोई भी इसमें अपवाद नहीं है। ट्राइलाकुलर होती है, one to two ovules in each chamber. Placentation जो है एक्साइल होता है, स्टाइल यूजुअली थ्री होते हैं। तो स्टाइल तो वैसे भी जितने चैम्बर होंगे उतने बन जाते हैं। तो यहाँ पर ये तो आपको स्टाइल दिख रहा है, ये ऊपर की तरफ आपको स्टिग्मा नज़र आ रहा है।
और ये आपका जो ओवरी वाला पार्ट है वो दिख रहा है, तो इसी को हम क्या बोलेंगे, सब तीनों चीज़ें मिला के फीमेल फ्लावर। और मेल फ्लावर जो है वो नीचे की तरफ होते हैं यूजुअली, एक ही उसमें एक ही स्टेम में ही जो ग्रो कर रहा होता है उसी में ही आप देखते हैं कि नीचे की तरफ मेल फ्लावर बन जाते हैं, जो कि इस तरह से आपको दिखाई पड़ेंगे। ये अगर हम बात करेंगे रिसिनस की तो यहाँ पर बहुत से होते हैं और मोनोथिकस होते हैं। तो अभी तो हमें फिलहाल गाइनोशियम में इतने हिस्से को देखना है। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया, दो तो हमें दिख ही रहे हैं, और क्योंकि ये सेक्शन कटा है तो एक इसके सामने वाला अलग हो गया, तो तीन हो गए, तीन हिस्सों में बटा हुआ है, सब जुड़े हुए हैं, सिनकार्पस होते हैं, लेकिन थ्री चैम्बर्ड होते हैं, तीन स्टाइल हैं, तीन स्टिग्मा है। ये बात हो गई गाइनोशियम की। फ्रूट, फ्रूट शाइजोकार्पिक कैप्सूल होता है, इसके बारे में हम पिछले कई फैमिली में पढ़ चुके हैं। और रेगमा होता है रिसिनस में, जिसको हम देख रहे हैं यहाँ पर। इस तरह इसमें अब तीन तो हिस्से आप देख ही रहे हैं। अगर फ्रूट के हम टी एस करते हैं तो हमें पूरा अंदाज़ा हो जाता है गाइनोशियम का। तो ये तीन हिस्से बहुत क्लियर नज़र आ रहे हैं हमें। और इस तरह का जो फ्रूट होता है जिसमें ये कांटे नुमा स्ट्रक्चर निकले रहते हैं इस तरह, हालांकि ये चुभते तो नहीं है लेकिन इस तरह की बाहर की तरफ ग्रोथ होती है, जैसे कि आजकल कोरोना वायरस चल रहा है उसी तरह से यहाँ पर आउट ग्रोथ है। और इन्हीं को इस टाइप के जो फ्रूट होते हैं उन्हें हम रेगमा कहते हैं। कभी-कभी बेरी और ड्रूप भी हो सकते हैं, जैसे ब्राइडेलिया में होते हैं, ये आप देख रहे हैं ब्राइडेलिया में बेरी और ड्रूप। और seed often with conspicuous fleshy outgrowth called caruncle. अब वही है कि कार्निकल जब शुरू में आया था तो मैं बत-, मैं कह रहा था कि अभी मैं इसको बताता हूँ। तो क्या है कि फ्रूट जो सीड होते हैं, सीड में सीड का जो पोर्शन है वो तो रहता है, लेकिन साथ-साथ उसके चारों तरफ खूब सा जो है फ्लैशी आउटग्रोथ हो जाती है, और वही जो एक्स्ट्रा आउटग्रोथ है उसी को टर्म देते हैं, करंकल, कैरंकल कहते हैं उसको। और यही कैरंकल जो है वो इसका करेक्टरिस्टिक किसी किसी पर्टिकुलर जीनस का करेक्टरिस्टिक हो जाता है कैरंकल। एम्ब्रियो कर्व्ड होता है बहुत और स्ट्रेट भी हो सकता है, तो यूजुअल कंडीशन कर्व हो गई, कभी-कभी स्ट्रेट भी मिलता है। एंडोस्पर्म अबंडेंट भी हो सकता है और एब्सेंट भी हो सकता है। तो जब हम देखते हैं कि जो एम्ब्रियो है वो साइज़ में बड़ा होता है तो उसमें एंडोस्पर्म एब्सेंट होता है, जब एम्ब्रियो बहुत छोटा होता है तो एंडोस्पर्म प्रेजेंट होता है। तो ये तो टाइप अलग-अलग टाइप के हिसाब से है कि शाइजोकार्पिक में क्या बनेगा, बेरी में क्या बनेगा, ड्रूप में क्या बनेगा, उसके मुताबिक ये चेंजेस होते हैं। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस तो शुरू में ही बताया था कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है इसकी। तो एक तो ये हेविया ब्राज़ीलेंसिस है जिससे पारा रबर ट्री भी कहते हैं, और पारा रबर मिलता है जो कि नेचुरल रबर माना जाता है, और ये नेचुरल सोर्स है रबर का। और इसके अलावा मैनी हॉट जो हमने पत्ते दिखाए थे और उसमें से भी रबर मिल जाता है।
इसको कहते हैं सेरा रबर। तो ये तो पारा रबर हो गया और ये मैनीहॉट से जो मिलता है सेरा रबर हो गया। और thick roots of Manihot esculentus जो होती हैं उनको हम कस्सावा कहते हैं या टैपियोका कहते हैं, और इनको लोग खाने के तौर पर इस्तेमाल करते हैं क्योंकि स्टार्च का ये बहुत अच्छा सोर्स होते हैं। तो जैसे आलू और शकरकंदे वगैरह लोग खाते हैं, वैसे बहुत सी जगह पर जहाँ पर ये आसानी से ग्रो कर जाता है कसावा और टैपियोका, तो उसको ये खाने के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। साउथ इंडिया में भी आप अगर जाएंगे और नॉर्मली बसों में सफ़र कर रहे हैं या ट्रेन में कर रहे हैं तो वहाँ पे वो चिप्स लेके आते हैं। तो धोखा ये होता है कि आलू के चिप्स हैं लेकिन वो होते हैं टैपियोका के। तो थोड़ा सा इसका टेस्ट जो है वो उतना अच्छा नहीं होता जितना आलू वगैरह के चिप्स का होता है, लेकिन जो लोग खाते हैं उसको बड़े चाव से खाते हैं। तो हम शायद आप लोग जाएं या मैं गया था तो मैं तो नहीं खा पाया था, मुझे अच्छे नहीं लगे थे। तो आप लोग कभी जाएं तो देखिएगा, टेस्ट तो कर ही सकते हैं। इसके अलावा फिर इसमें और भी इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस है, जैसे निडोस कोलस चाइमेंसा, ये वेजिटेबल की तरह इस्तेमाल होता है। एंटीडेस्मा ब्यूनास, ये भी एडिबल है। एलुराइटिस मोलुकाना, इसको कैंडल नट ट्री भी बोलते हैं, और एलुराइटिस फॉर्डियाई जिसको टुंग ट्री भी कहते हैं, ये जो है वो पेंट और वार्निश बनाने के काम में आते हैं। ऑयल भी इनसे मिलता है, टुंग ट्री से भी मिल जाता है, और इसके अलावा वर्निसिया से भी मिल जाता है। और कैस्टर ऑयल तो बहुत मशहूर है ही है जो रिसनस से मिलता है, तो ये बहुत जगह इस्तेमाल होता है। कॉमन ऑर्नामेंटल जो प्लांट है उनमें यूफोरबिया पल्चरीमा हो गया जिसको लाल पत्ता कहते हैं, यूफोरबिया मिली हो गया, एक्लाइफा हिस्पिडा हो गया, जटरोफा पेंडोरीफोलिया हो गया, और कोडियम वेरीगेटम हो गया तो जिसको क्रोटन कहते हैं। तो ये सारे के सारे जो हैं वो तो हमारे ऑर्नामेंटल प्लांट हो गए। The fruit of Phyllanthus emblica, amla, जो आंवला खाया जाता है कि आंवले का ये है, और आंवला बालों में भी लगाया जाता है, खाया भी जाता है, विटामिन सी का बहुत अच्छा सोर्स है, वो भी हमें फाइलेंथस एम्ब्लिका से मिलता है, जिसके बारे में डाउट चल रहा है कि ये फाइलेंथेसी फैमिली में जाएगा या फिर Euphorbiaceae में रहेगा। इसके अलावा ग्रीस, ग्रीस टाइप का जो सब्सटेंस है वो भी मिल जाता है चाइनीज़ टैलो ट्री से, जिसको कहते हैं सेपियम सेबीफेरम, और ये सोप और कैंडल्स बनाने के काम में आता है। तो वैक्स टाइप का ये स्ट्रक्चर होता है, बहुत ही लुब्रिकेंट के टाइप का होता है, तो इसका भी अपना इम्पोर्टेंस है। फाइलोजेनी की बात करें तो फाइलोजेनी में कंक्रिस्ट ने only is the only recent author to include Buxaceae. अब इन्होंने एक जो बक्सेसी है वो इंक्लूड करी है Euphorbiaceae के आगे अंडर यूफोरबियल्स में, और ये रोफोर, ये यूफोरबियल्स जो है वो किस में आता है, रोजिडी में आता है।
Genus Ricinus is sometimes included under the separate family Ricinaceae. अब रिसिनेसी में ये कभी डाला गया, जैसे कि फाइलेंथस जो है फाइलेंथेसी में डाला जा रहा है, वैसे रिसिनस के बारे में भी ये भी लड़ाई चली थी कि रिसिनेसी अलग फैमिली बननी चाहिए, लेकिन फिर बाद में उस पर सहमति हो नहीं पाई और ये अभी भी अंडर Euphorbiaceae है। वेबस्टर ने 1967 और 1994 बहुत करीब 28 साल के फ़र्क में भी इन्होंने काम किया और यही देखा कि फाइव सब फैमिली को रिकॉग्नाइज़ किया इस पर्टिकुलर फैमिली के अंदर, जिसमें फाइलेंथोइडी, ओल्फीडिडोइडी, एक्लोफाइडी, क्रोटोनिडोइडी और यूफोरबियोइडी, ये सब जो उनके अपने अपने टाइप जनरा हैं उसके हिसाब से सब फैमिलीज उन्होंने बना दी। और इसी को रिकॉग्निशन जो है वो थोर ने दिया, और हालांकि उन्होंने जो प्रेफरेंस है वो दिया हाइपीकोइडी ओवर ओल्फिडोइडी, तो ये नाम होना चाहिए उनके मुताबिक, और ओल्फिडोइडी नाम यहाँ से हटा देना चाहिए। तो बहरहाल ये कोई इतना आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस की बात नहीं है। अगर हम ये मान के चलते हैं कि फाइलेंथेसी अलग है और Euphorbiaceae अलग है, तो कंपैरेटिव सवाल आ सकता है कि फाइलेंथेसी और Euphorbiaceae को आपस में कंपेयर करिए, तो सिमिलरिटी बहुत होगी और डिफरेंस बहुत थोड़े से होंगे। इस वजह से ये मैंने आपको स्लाइड बताई है। अब हम बात करते हैं इसका जो टाइप प्लांट है जो हम पढ़ेंगे, रिसिनस कम्युनिस, जिसको जो है वो हिंदी में अरंडी बोलते हैं और इंग्लिश में कैस्टर बोलते हैं। और ये इस तरह से आप इसका जो हैबिट है वो देख रहे हैं, कहीं पर भी ग्रो कर जाता है और बरसात के दिनों में अच्छा, अच्छा ही आप देखते हैं कि ग्रो करता है, क्योंकि इसको पानी थोड़ा ज़्यादा चाहिए होता है तो बरसात में अच्छे से ग्रो करता है। ह्यूमिडिटी अच्छी चाहिए होती है, अगर थोड़ी बहुत भी गर्मी होने लगती है तो पत्तियाँ इसकी मुरझाने लगती हैं। तो पेरेनियल हर्ब श्रब है, नीचे का स्टेम जो है वो काफ़ी ठोस ठोस होता है और कम तीन चार फुट या पाँच फीट तक के ग्रो कर सकता है। कभी-कभी अगर आप इसको ऐसे ही छोड़ दें और ये इसको ग्रोथ कंडीशन अच्छी है तो बड़ा ट्री भी बन जाता है। तो यहाँ पर आप इसका जो हैबिट है वो देख रहे हैं, पत्तियाँ बहुत करेक्टरिस्टिक हैं, दूर से ही पहचान में आ जाती हैं। और ऊपर जो है जब स्टेम बन रहा होता है तो रेडिश टाइप का होता है, नीचे की तरफ तो वुडी होने लगता है, लेकिन नए जो स्टेम होते हैं वो ग्रीन ना होके रेडिश रेडिश दिखते हैं। तो ये पहचान भी बन जाती है फील्ड में जब हम आइडेंटिफाई करने पहुंचते हैं रिसिनस कम्युनिस को। तो सबसे पहले रूट की बात करें तो ब्रांच टैप रूट सिस्टम है, जैसे कि आप ये देख रहे हैं, एक ये रूट निकल रही है, ये ब्रांचिंग निकल रही है, इधर ब्रांचिंग निकल रही है, और फिर ये आगे भी बढ़ रहे हैं और साथ में आगे भी हमें इसमें ब्रांचेस मिलती चली जा रही हैं। तो इस तरह का जो सिस्टम है उसको कहते हैं ब्रांच्ड टैप रूट सिस्टम। तो ठीक ठाक मजबूत रूट्स होती हैं, बहुत जल्दी जो है प्लांट ये उखड़ नहीं पाते हैं।
स्टेम तो बिल्कुल अगर हम देखें कि स्टेम कैसा होता है तो स्टेम एरियल है, इरेक्ट है, हर्बेशियस होता है, लेकिन वुडी हो जाता है नीचे की तरफ। जैसे जैसे प्लांट ग्रो करता रहता है नीचे की तरफ वुड बनती रहती है, ऊपर की तरफ ग्रीनिश और जो रेडिश कलर के स्टेम है ये बनते रहते हैं। ब्रांच होता है, हॉलो होता है। अगर आप इसका टीएस करेंगे यहाँ से तो आपको अंदर खाली जगह मिल जाएगी। तो अगर ब्रांच ये हॉलो ना होता तो हम कहते हैं कि ये जो है पूरा कम्प्लीटली फिल्ड होता है और सॉलिड होता है। Young branches are covered with hair like outgrowth. अब जो बिल्कुल यंग ब्रांचेस और यंग ब्रांचेस कहाँ मिलेंगी आपको, इसके जो प्लांट का एपिकल पोर्शन है वहाँ मिलेंगी। वहाँ पर आप देखेंगे तो उसमें हेयर लाइक आउटग्रोथ आपको नज़र आएगी और लेटेक्स इसमें प्रेजेंट होता है। अब इसको तोड़ के कहीं की कोई भी हिस्सा तोड़ेंगे स्टेम का तो आपको लेटेक्स निकलता हुआ दिखाई पड़ेगा और वो पॉइजनस भी होता है। तो उसमें कभी भी इस तरह का खेल आप करें पेड़ों के साथ तो हाथ वगैरह वॉश कर लें, क्योंकि कभी-कभी पता हमें होता नहीं कि हम क्या चीज़ से खेल रहे हैं। और प्लांट के बारे में जब ये जानकारी है कि इसमें पॉइजनस है तो इसको तो बहुत हिफाजत से इसका देखभाल करनी चाहिए। और जब आप डिसेक्शन भी करेंगे तब भी आप ये देखें कि अपने हाथों वगैरह की वॉशिंग जो है इस प्लांट को करने के बाद अच्छे से कर लें और उससे पहले वो अपनी आँखों में या चेहरे पे ना लगाएं, ख़ासकर आँखों पे ना लगाएं, क्योंकि फिर उसमें प्रॉब्लम हो जाती है। जैसे एस्कलपीडियसी, एस्कलपीडोइडी जो अब सब फैमिली हो गई उसमें भी प्लांट होता है कैलाट्रोपिस, उसका भी जो मिल्की लेटेक्स होता है वो पॉइजनस होता है और आँखों के लिए बहुत ही हानिकारक होता है। तो वैसे यहाँ पर भी है। लीफ देखें तो लीफ पीटियोलेट है, ये बड़ा अच्छा सा पीटियोल आपको ये दिख रहा है। अल्टरनेट है, ये भी दिख सकता है, एक, एक पत्ती यहाँ निकली, अगली पत्ती यहाँ निकली है, ये पत्ती यहाँ निकली, ये पत्ती यहाँ निकली है, तो ये कंडीशन हो गई अल्टरनेट। डीपली पामेट है, लोबिंग आप देख लीजिए कि ये कहाँ तक आ रही है, ये, ये यहाँ तक आ रही है, ये पत्ती अभी और आगे होगी, जैसे कि आप पीछे पूरी पत्ती देख रहे हैं, और ये जो बड़ा हिस्सा ये लोबिंग दिखा रहा है कि कहाँ तक आ रही है, इसकी जो लोब है जो इसमें अंदर बाइफर्केशन हो रहा है वो बहुत गहराई तक आता है। सेवन और मोर लैब लोब्स बन जाती हैं, तो ये आप गिनेंगे तो यहाँ पे आपको सात कम से कम मिलेंगी और सात से आठ भी हो सकती हैं, नौ भी हो सकती हैं। तो यहाँ पर आप कोई भी पत्ती को देख लीजिए, उसमें सात से ज़्यादा ही आपको ये सब सारी लोब्स मिल जाएंगी। वेनेशन पामेटली रेटिकुलेट डाइवर्जेंट, अब यहाँ पर ये देख लीजिए, ये पामेटली रेटिकुलेट का मतलब है कि सभी में जितने भी इसमें लोब हैं सभी में एक बड़ी बड़ी वेन जा रही है, तो जितने लोब हैं उतनी तरफ ये फैली हुई है, डाइवर्जेंट होती है, एक सेंटर से निकल के हर तरफ फैलती है। तो ये भी एक करेक्टरिस्टिक होता है कि पामेटली रेटिकुलेट है और डाइवर्जेंट है।
इन्फ्लोरेसेंस कंपाउंड रेसीम होता है और पैनिकल भी इसको कह सकते हैं और टर्मिनल होता है। प्लांट के बिल्कुल टॉप पे आपको ब्रांचेस के टॉप पे ये इन्फ्लोरेसेंस मिलता है। तो ये तो ठीक है, टर्मिनल है और रेसीम है, पेनिकल है। तो यहाँ पर क्या आप देख रहे हैं कि ये इन्फ्लोरेसेंस आपको दिखाई पड़ रहा है। रेसीम का क्या होता है कि शूट जो है वो ग्रो करती रहती है, तो जो फ्लावरिंग शूट है वो यहाँ से शुरू हुई, ग्रो करती चली जा रही है। इसी पे जो है वो फ्लावर बनते चले जा रहे हैं, पुराने वाले नीचे, नए वाले ऊपर। अब इसमें एक चीज़ और करेक्टरिस्टिक होती है कि इसमें नीचे का हिस्सा जो है वो तो बनाता है मेल फ्लावर, जो कि आप ये देख रहे हैं, ये येलो येलो जो दिख रहे हैं हल्के हल्के, ये मेल फ्लावर है। और ऊपर की तरफ जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे तो ये रेड वाले दिखने लगते हैं, ये होते हैं फीमेल फ्लावर। तो होता है कि जो एक्सिस है, जिस पे फ्लावरिंग का एक्सिस है, जो इन्फ्लोरेसेंस है, वो एक ही एक्सिस पे बना है। फ्लावर में दोनों सेक्स मौजूद नहीं होते, यूनिसेक्सुअल होता है। नीचे का पोर्शन मेल का होता है, ऊपर का पोर्शन फीमेल का होता है। तो ये अपने इन्होंने आपस में डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है। तो ये बहुत एक करेक्टरिस्टिक इन्फ्लोरेसेंस हो जाता है, जिसको हम पैनिकल कहते हैं या फिर इसको कंपाउंड रेसिम भी कह सकते हैं। कंपाउंड रेसिम इसलिए कह रहे हैं कि रेसिमोस तो है, कंपाउंड इसलिए क्योंकि इसमें मेल अलग हैं, फीमेल अलग हैं, लेकिन एक ही एक्सिस पे दोनों साथ में रह रहे हैं, इसलिए क्या हो जाएगा, कंपाउंड हो जाएगा। Male flower are seen below and female flowers near the apex. तो वही जो मैंने बात बताई कि आप मेल फ्लावर को नीचे देखेंगे और फीमेल फ्लावर को ऊपर देखेंगे। मेल फ्लावर इस तरह का होता है जैसा आप देख रहे हैं, ब्रैक्टिएट होता है। अब यहाँ से ये जो निकला होगा वहाँ पर ब्रैक्ट होगा। ई ब्रैक्टियोलेट होता है, ब्रैक्टियोल नहीं होती। पेडिसिलेट होता है, ये पेडिसिल आपको दिख रही है, ये पेडिसिल दिख रही है। एक्टिनोमॉर्फिक मालूम है, इनकम्प्लीट होता है क्योंकि इसमें फीमेल पार्ट नहीं होता। ये सब जो आप देख रहे हैं ये इसके स्टेमेंस हैं। पेरियंथ टपल पांच होते हैं, जो क्योंकि इसमें कैलेक्स कोरोला तो नहीं है, अब कोरोला तो है ही नहीं, तो जो कैलेक्स वाला पार्ट है उसको हम टपल्स कहने लगते हैं। तो ये अगर आप गिनेंगे तो ये तीन तो इधर नज़र आ ही रहे हैं हमें, और दो इसके पीछे होंगे, एक तो ये दिख ही रहा है और एक इसके पीछे नीचे की तरफ होगा। तो ये फाइव इन नंबर होते हैं। सिंगल वर्ल में अरेंज होते हैं, तो एक ही वर्ल में अरेंज होते हैं, एक ही जगह से ये निकलेंगे और सब तरफ फैल जाते हैं। इधर आ गए, इधर आ गए, इसी तरह इधर आ गए, इसी इधर आ गए और इधर आ गए, और जुड़े होते हैं, गैमो होते हैं। तो वेलवेट एस्टिवेशन इसमें होता है, गैमो में वेलवेट होता है, इसमें कोई डाउट होने ही नहीं चाहिए हमें। और tuple is posterior in position, जो अकेला एक आता है जिसमें पेयरिंग नहीं होती है वो पोस्टीरियर होता है। पोस्टीरियर का मतलब कि जब हम इसका डायग्राम बनाएंगे तो ये मदर एक्सिस हमने बनाई, और क्योंकि एक्टिनोमॉर्फिक हम बना रहे हैं तो इस तरह से बनाएंगे, और उसके बाद जो और टपल है वो हम यहाँ पर बनाएंगे सिंगल वाला, बाकी दो इधर और दो इधर, तो ये और टपल पोस्टीरियर हो गया, इसको ही बोलते हैं पोस्टीरियर इन पोजीशन।
एंड्रोशियम स्टेमेंस मैनी होते हैं, जो आपको दिख रहे हैं, ये ढेरों ढेरों दिख रहे हैं, इसमें कोई गिनती ऐसी निश्चित नहीं है। पॉलीडेल्फस होते हैं, सबके सब फ्री होते हैं, एक दूसरे से इनका कोई संबंध नहीं होता है कि जुड़ जाएं, ऐसा कुछ भी नहीं होता। फिलामेंट्स ब्रांच होते हैं and united to form five branches. एक फिलामेंट अगर आप तोड़ेंगे तो वो आपको इस तरह से पांच हिस्सों में मिल जाएगा और सभी के ऊपर ये आपको एन, जो एंथर लोब है वो दिखाई पड़ेंगी। तो ये सब क्या है कि एक एक कई एक इसमें है, एक आप इसमें से एक मान लीजिए कि आपने ये निकाल लिया तो इसमें आपको फाइव दिखेंगे। तो ये क्या है कि ये यूनाइटेड होते हैं, branch and united to form five branches, तो फाइव ब्रांचेस बन गई। एंथर जो होते हैं डाइथिकस होते हैं और बाद में वो मोनो भी हो जाते हैं क्योंकि स्प्लिट कर जाते हैं। ग्लोबोस होते हैं, बेसी फिक्स्ड होते हैं, इंट्रोज होते हैं, अंदर की तरफ गिरते हैं, and dehiscing by longitudinal slits, और लॉन्गिट्यूडनल स्लिट्स इसमें पाई जाती हैं। तो कुल मिला के ये जो है वो एंड्रोशियम का पार्ट हो गया और इसी की मदद से आप फील्ड में आइडेंटिफाई कर लेते हैं। अब यहाँ पर ये बिल्कुल इमर्ज होते हुए आपको दिख रहे हैं कि यहाँ पर ये टेपल्स दिख रहे हैं जो कि अब स्प्लिट कर रहे हैं और स्प्लिट करने के बाद आप देखेंगे कि ये सारा इसी तरह से खिला हुआ सा बाहर नज़र आएगा। गाइनोशियम अब मेल फ्लावर की बात है तो ये एब्सेंट होता है, लेकिन पिस्टिलोड जो है वो प्रेजेंट होते हैं। तो गाइनोशियम जहाँ पर बनना चाहिए वहाँ पर कुछ छोटे छोटे स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर बन जाते हैं जिनको हम कहते हैं पिस्टिलोड, क्योंकि वहाँ बने नहीं लेकिन वहाँ पर इनकी जगह बनी रही और उनका जो इम्प्रेशन है वो हमें मिलता है कि यहाँ पर अगर बनते तो यहाँ बनते, उसको कहेंगे पिस्टिलोड। फीमेल फ्लावर, तो मेल फ्लावर के बाद हम फीमेल फ्लावर देखेंगे तो ब्रैक्टिएट हैं, ये ब्रैक्टियोलेट हैं, पेडिसलेट हैं, एक्टिनोमॉर्फिक हैं, इनकम्प्लीट हैं, हाइपोगाइनस हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि मेल फ्लावर में था। पेरियंथ टपल यहाँ पर तीन होते हैं, वहाँ तो पाँच थे, यहाँ पर क्या है तीन है, एक है, दो है और एक पीछे इसके चला जाएगा, तीन हो गए। और सिंगल वर्ल में होते हैं, गैमोफिलस होते हैं, जुड़े हुए होते हैं और वेलवेट एस्टिवेशन दिखाते हैं। तो यहाँ पर आप देख लीजिए ये जो कंडीशन होगी, यहाँ तो हमें पाँच मिलेंगे, अगर ये खुलेगा तो इसमें तो ये फाइव मिलेंगे क्योंकि ये मेल है, लेकिन अगर ये खुलेगा तो इसमें हमें तीन मिलेंगे क्योंकि ये फीमेल है। तो टेपल मेल में फाइव है, इसमें थ्री है। एंडोशियम एब्सेंट होता है क्योंकि फीमेल फ्लावर है, लेकिन उसकी जगह पे कुछ इंप्रेशन होते हैं जिनको हम कहते हैं स्टेमिनोड, तो वो हमें यहाँ पर मिल जाते हैं। मे, मेल फ्लावर में पिस्टिलेट पिस्टिलेट पिस्टिलोड मिलते हैं और यहाँ पर स्टेमिनोड मिलते हैं। ये भी एक फीचर है, याद रखना है कि होते तो नहीं है लेकिन उनका इंप्रेशन उनकी जगह फ्लावर में बनी रहती है। Gynoecium ovary superior, tricarpellary syncarpous, ovary trilocular होती है और एक ओव्यूल सब लॉक्यूल में होता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। सब ये एक एक ओव्यूल है और ये जो जगह है जो वाइट कलर से दिख रही है ये लॉक्यूल है और एक ये कार्पल हो गया, एक ये कार्पल हो गया और एक ये कार्पल हो गया। तो ट्राइलोकुलर और ओव्यूल जो उसमें ये ट्राइकार्पलरी पड़ा था, ट्राइकार्पलरी वो हो गया जो ब्लैक से आपको बाहर दिख रहा है ये।
सिनकार्पस से जुड़े हुए दिख रहे हैं, इसमें कोई आपको पार्टीशन नज़र नहीं आ रहा है। ट्राइलोकुलर हैं तो लॉक्यूल जो वाइट वाइट जगह आपको बीच में दिख रही है ये हो गया लॉक्यूल, और सभी में एक ओव्यूल भी दिख रहा है तो ये ओव्यूल हो गया। और जो प्लेसेंटेशन है एक्साइल है, क्योंकि एक्सिस पे, यहाँ पे जो एक्सिस है इसी पे ये हर तरफ इधर निकलें, इधर निकलें, इधर निकलें। स्टाइल थ्री होते हैं, डीप रेड और लॉन्ग होते हैं, जो कि आपने देखा फ्लावर में। स्टिग्मा बाइफिड होता है और फेदरी होता है, तो इस तरह का स्टिग्मा आपको दिखाई पड़ेगा। एक तो ये बाइफिड है, दूसरा इसमें छोटे-छोटे फेदर बने होते हैं। तो एक अगर हम बात करें तो ये तो स्टाइल हो गया और ये इसका स्टिग्मा हो गया। फ्रूट रेगमा होता है। रेगमा का मतलब आप देख रहे हैं इसमें बड़े करेक्टरिस्टिक आपको इस तरह की आउटग्रोथ मिल रही है। It is covered by spinous outgrowth, जो कि आपको यहाँ नज़र आ रही है। यहाँ तक कि जब ये रप्चर कर गया उसके बाद भी ये आउटग्रोथ आपको नज़र आती है। The fruit split into three one seeded cocci. अब ये जो है जैसे तीन था, ट्राइलोकुलर था, तो सब में एक एक सीड था, तो उसी तरह से ये एक हिस्सा हो गया, ये एक हिस्सा हो गया और ये एक हिस्सा हो गया। तो इस तरह से स्प्लिट करता है, इनको कहते हैं कोकाई। सीड जब निकल जाते हैं फ्रूट से तो आप देखेंगे इस तरह के दिखाई पड़ते हैं। इसमें भी थोड़े बहुत हल्के फुल्के कांटे नज़र आते हैं। जब इसको साफ़ कर लीजिएगा तो इस तरह के सीड्स आ जाएंगे। और ये सीड्स एंडोस्पर्मस होते हैं और इसी वजह से ये कैस्टर ऑयल हमें निकल पाता है, क्योंकि जो एंडोस्पर्मस होते हैं उन्हीं से हमें ऑयल मिलता है, जो नॉन एंडोस्पर्मिक सीड्स हैं उनसे हमें ऑयल नहीं मिलता है। प्लांट को अगर एक बार हम फिर से रिवाइज कर सकते हैं तो प्लांट में आप देख लें अभी तक जो हमने देखा है, ये स्टेम हो गया, ये अल्टरनेट लीफ हो गई, ये लीफ जो है पामेटली लोब्ड है, पामेटली वेंड है, और इन्फ्लोरेसेंस बनता है जिसमें ऊपर फीमेल फ्लावर, नीचे की तरफ मेल फ्लावर। उसके बाद इसको अगर हम फीमेल फ्लावर देखें तो इसमें आपको ये स्टिग्मा दिखाई पड़ते हैं, क्योंकि तीन होते हैं तो यहाँ पे आपको ये सब में छः दिखाई पड़ेंगे, स्प्लिट करते हैं तो तीन होते हैं। ट्राइकार्पलरी ओवरी होती है तो यहाँ हमें सिक्स दिखाई पड़ रहे हैं। स्टाइल जो है वो सब एक साथ हो जाती है, ओवरी आपकी ये हो गई और ये बाहर पेरियंथ, तो यहाँ तीन होते हैं, दो तो हमें दिख ही रहे हैं और एक इसके पीछे होगा तो तीन हो गए। इसकी टीएस करते हैं तो इस तरह का स्ट्रक्चर हमें नज़र आता है। बाहर की तरफ स्पाइनिश जो वॉल है वो दिख रही है, अंदर की तरफ हमें लॉक्यूल दिख रहे हैं, ओव्यूल दिख रहे हैं और कार्पल दिख रहे हैं। एलएस करें फीमेल फ्लावर की तो इस तरह से नज़र आएगा, स्टिग्मा दिखेगा, स्टाइल दिखेगा, ओव्यूल दिखेगा, ओवरी दिखेगी। प्लेसेंटेशन एक्साइल होता है क्योंकि ये सेंटर से निकल रहे होते हैं। तो ये एक रिवीजन के लिए स्लाइड थी क्योंकि अभी तक जो आपने पढ़ा रिसिनस के बारे में उसको आप दोबारा से देख पाएँ। अब यहाँ देख लीजिए कोई ब्रैक्ट वगैरह नहीं है, इसलिए ये ब्रैक्ट यहाँ पर एक छोटा सा होगा, लेकिन कोई ब्रैक्टियोल नहीं होती। तो ब्रैक्टियोल नहीं है तो ये ब्रैक्टियोलेट होता है और ब्रैक्टिएट होता है फ्लावर जो इसमें फ्लावर है। और यहाँ पर इसी तरह से फ्लावर भी जो है वो यहाँ पर ब्रैक्टियल, ब्रैक्टियोल आपको नहीं मिलेंगे, ब्रैक्ट, ब्रैक्ट मिल जाते हैं तो ब्रैक्टिएट फ्लावर होता है।
फ्लोरल फार्मूला और डायग्राम की बात करें तो फ्लोरल जो यहाँ पर होता है, अगर मेल पार्ट हम देखें, अभी तक हमने फीमेल पार्ट देखा था, उससे पहले जो हम इसकी बात करें उससे पहले हम देख लें मेल फ्लावर के बारे में। तो मेल फ्लावर में आप देख रहे हैं कि बहुत सा क्राउड है, किसका, स्टेमेंस का, क्योंकि हर से तीन ब्रांच निकल रही हैं तो बहुत क्राउडेड कंडीशन हो जाती है, एकदम घनघोर आपको दिखेगा। और ये नीचे आपको पेरियंथ दिख रहे हैं जो पाँच नंबर में है, तो one two three four five ये इसका आपको पेडेसल दिख रहा है। और उसके बाद स्टेमेंस को थोड़ा सा और इनलार्ज करके देखें तो वही आप देखिए कि इसमें सभी में जो है वो ब्रांचिंग हो रही है और खूब सा एक बहुत ज़्यादा मतलब क्राउडेड कंडीशन मिल जाती है हमें, क्योंकि ब्रांच फिलामेंट इसमें हो जाते हैं। स्टिपिटेट फेलेंजेस होती हैं, स्टिपेट स्टिपिटेट फेलेंजेस का मतलब कि यहाँ पर भी इस तरह से ये फर्दर डिवाइड करता है, ये निकल रहा है, ये डिवाइड कर रहा है, तो एक डाइकोटोमी टाइप की होती है। और ये ऊपर की तरफ जो बिल्कुल ऊपर आ जाते हैं वो स्टेमेंस होते हैं जो येलो कलर के होते हैं। एंथर्स आप देख रहे हैं येलो कलर का है और इसका फिलामेंट है और बाई थीका से एक ये थीका एक ये थीका। अब हम बात करें डायग्राम और उसके फार्मूले की, तो मेल फ्लावर की बात करेंगे तो मेल फ्लावर में ब्रैक्टिएट है, ई ब्रैक्टियोलेट है और साथ में ये एक्टिनोमॉर्फिक है और सिर्फ मेल है, यूनिसेक्सुअल है। फ्लावर इनकम्प्लीट हो गया। पेरियंथ फाइव है, ए न्यूमरस है, इनफाइनाइट, जी होता नहीं है। तो ये यहाँ पर दिख जाएंगे आपको, ये एक दो तीन चार पाँच, ये तो टेपल हो गए। उसके बाद सभी के सामने आप देख लीजिए कि इसमें सभी में गुच्छे में लगे हुए हैं इसके स्टेमेंस, और बीच में कुछ नहीं होता, लेकिन एक जगह बनी होती है जिसको कहते हैं पिस्टिलोड, और ये ब्रैक्ट हो गया। इसी तरह फीमेल की बात करें तो यहाँ पे टेपल तीन होते हैं, वन टू थ्री। उसके बाद ये खाली जगह है कि ये जगह कंज्यूम नहीं हुई, क्यों नहीं हुई, क्योंकि यहाँ पर मेल को लगना था लेकिन नहीं लगे, तो क्या होते हैं स्टेमिनोड मिल जाते हैं, इसको कहते हैं स्टेमिनोड। और ये फिर इसका मैं तीन ट्राइलोकुलर आप और तीन लोक्यूल देख रहे हैं, तीन ओव्यूल देख रहे हैं और साथ में तीन कार्पल देख रहे हैं। और यहाँ पर भी ये ब्रैक्ट है, ये मदर एक्सिस हो गई तो ऑड वाला यहाँ पर आ गया, यहाँ पर भी ऑड वाला यहाँ आ गया, जो कि पोस्टीरियर साइड होता है। ये कई दफ़ा हम बता चुके हैं, आप लोग को याद रखना है कि जो मदर एक्सिस की तरफ वाला होता है उसको हम पोस्टीरियर बोलते हैं। तो ये बात हो गई एक बार रिवीजन के तौर पर कि वो तो सब हमने पिक्स देखी थी, लेकिन जब हम बनाते हैं तो हमें इस तरह ड्रॉ करना पड़ता है। अब इसके यूजेस बहुत हैं। तो क्या है कि एक्सट्रैक्ट है रिसिनस कम्युनिस का, उसमें एक्रीसाइडल और इंसेक्टिसाइडल एक्टिविटीज़ मिलती हैं। एरेक्निडा जो क्लास होता है उसको अगर उसके कीड़े मारने वाले जो दवाई है वो इससे बन जाती है, इसको एक्रीसाइडल कहते हैं। और बाकी जो दूसरे इंसेक्ट हैं वो भी मर जाते हैं इसमें। ड्रैप बहुत से इंसेक्ट हैं, आप जूलॉजी पढ़ते हैं तो आपको पता होगा कि इंसेक्ट के इंसेक्ट एक बहुत बड़ा ग्रुप है और इसमें तमाम तरीके के आते हैं, डायप्टेरियन आते हैं और पता नहीं कौन कौन से आते हैं, तो सभी इसमें इस तरह की इसमें एक्टिविटी मिलती है इंसेक्टिसाइडल। और मेंबर्स जो बोडो ट्राइब है, बोडो का आपने बहुत सुना होगा, आतंकवादी गतिविधियों में मशहूर रहता है, असम में है ये। तो यहाँ के लोग जो हैं वो use the leaves of this plant to feed And rear the larvae of Muga and Endlicheri silkworm. तो वो सिल्क सिल्क वगैरह जो है बनाते हैं और उसमें इनकी पत्तियों को फीड के तौर पर देते हैं उन कीड़ों को, ताकि वो अच्छे से खा सकें और तो बड़े चाव से खाते हैं इन पत्तियों को और उसके बाद वो सिल्क वर्क जो है वो सिल्क का प्रोडक्शन करते हैं। तो ये बात है बोडो ट्राइब की। Castor oil is an effective motor lubricant and has been used to internal combustion engine including those of World War One aeroplanes, some racing car and some model. तो यहाँ पर वर्ल्ड वॉर की बात यह है कि बहुत पुराने वक्त से इसका ऑयल इस्तेमाल हो रहा है एज अ लुब्रिकेंट। तो हम देखते हैं कि मोटरसाइकिल हो या कार हो, स्कूटर हो, उसमें लुब्रिकेंट हमें डालने पड़ते हैं। तो लुब्रिकेंट में कैस्टर ऑयल का काफ़ी अच्छा इस्तेमाल होता है और ये बड़े समय तक ख़राब भी नहीं होता और इंजन को जो है लुब्रिकेट रखता है ताकि इंजन की लाइफ अच्छी बनी रहे और हमें जो ऑटोमोबाइल हम चला रहे हैं उसके, उससे हमें अच्छा परफॉर्मेंस प्राप्त हो। It is also used in extensively as a decorative plant in the park. और डेकोरेटिव की तरह तो लगा ही देते हैं, कोई भी प्लांट, सभी प्लांट अपनी अपनी खूबसूरती होती है। अब किसी को क्या समझ में आता है और क्यों लगाता है ये तो उसकी अपनी पर्सनल चॉइस होती है। तो इनका मतलब ऑर्नामेंटल वैल्यू भी होती है, कहने का पर्पस ये हो गया। मेडिसिनल यूजेस में बड़ा इसका इस्तेमाल है। कैस्टर ऑयल जो है वो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है मेडिसिन में। तो इसमें देखा गया अल्कोहलिक एक्सट्रैक्ट है लीफ का, उस पर टेस्ट किया गया तो जो लैब रैट के ऊपर उसका टेस्ट किया गया तो उसमें दिखा कि वो जो जो पॉइजन वगैरह होते हैं जो बहुत से रैट्स को दिए गए और उसके ख़िलाफ़ फिर इनका एक्सट्रैक्ट दिया गया अल्कोहलिक, तो देखा गया उन पॉइजन से सुरक्षा हुई जा रही है उन चूहों की। इसी तरह से मेथनॉलिक एक्सट्रैक्ट जो है लीफ का रिसिनस कम्युनिस का वो यूज़ किया गया एंटी माइक्रोबियल टेस्टिंग, और उसमें एट पैथोजेनिक बैक्टीरिया देखे गए और सभी में जो है वो रैट को उसमें इन्फेक्ट कराया गया और उसके बाद उसका इलाज किया गया तो सक्सेसफुली इलाज हो गया। तो ये बात तय हो गई कि इसमें एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी मिलती है। इसी तरह से the pericarp of Ricinus, pericarp जो फ्रूट की बात कर रहे थे रेगमा होता है, तो जो उसका ऊपर का पोर्शन था जिसमें कांटे ऐसे थे वो पेरिकार्प हो गया। वो जो है वो C N S central nervous system के लिए जो माउस में एक्सपेरिमेंट किया गया माइस में, उसमें देखा गया कि अगर उसको हम दे रहे हैं तो वो बहुत जल्दी मर जा रहे हैं। इसका मतलब कि सी एन एस पे इसका पॉइजनस इफेक्ट है। तो बहुत से लोग इसका जहर भी दे देते हैं ताकि जो नर्वस सिस्टम है व्यक्ति का वो ख़राब हो जाए और वो उसकी उसकी मृत्यु हो जाए। Water extract of root bark showed analgesic activity. Analgesic का मतलब दर्द को दबाने वाली एक्टिविटी होती है, इस पर भी माइस पे एक्सपेरिमेंट किए गए। और एंटी हिस्टामिन भी होती है, एलर्जी भी ख़त्म करते हैं, एंटी इन्फ्लामेटरी भी होती है। और एथेनॉलिक एक्सट्रैक्ट जो है वो रिसिनस कम्युनिस का, उसका भी इस्तेमाल किया गया इन्हीं सब पर्पस के लिए। और बहुत बार ये भी होता है कि जो ट्राइबल हैं वो इनकी पत्तियों को, जैसे कोई उनके चोट लग गई या कहीं दर्द है बॉडी में, तो उसमें इनकी पत्तियों को बांध लेते हैं कपड़े से और धीरे धीरे जो है इनकी का जो पत्तियों का एक्सट्रैक्ट है वो बॉडी में एब्जॉर्ब होता रहता है, उससे दर्द में राहत भी मिल जाती है। तो वही जो असर है एनाल्जेसिक उसको कहते हैं, एनाल्जेसिक इफेक्ट।
कि वहाँ पे दर्द को दबाने के काम में आती है। इसी तरह से दांतों में जो कीड़े लग जाते हैं तो उसमें भी अगर आप इसका तेल है और इसका जो तेल है वो मार्केट में मिल जाता है आसानी से, आपको अलग से निकालने की ज़रूरत नहीं है। और साथ में फिटकरी मिला के उसकी जो कुल्लियाँ करिए आप, तो उससे क्या होगा कि दांतों में जो कीड़े वगैरह लगने की प्रोसेस होती है, जो बैक्टीरिया लग जाते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। रेगुलर इसके इस्तेमाल से पंद्रह बीस दिन इस्तेमाल करना पड़ता है और जो मुंह की जो दुर्गंध है वो भी ख़त्म हो जाती है। तो एक वहाँ पर भी इस्तेमाल होता है। और बहुत से जो आयुर्वेदा आयुर्वेदिक इलाज करते हैं वो जितने भी दर्द हैं आपके, चाहे कहीं भी बॉडी में दर्द हो रहा हो, उसमें वो बोल देते हैं कि कैस्टर ऑयल का आप इस पर मालिश करिए हल्के हाथों से। तो इसमें एनाल्जेसिक इफेक्ट इफेक्ट है, एंटी माइक्रोबियल इफेक्ट है। ये सारी चीज़ें जो ट्राइबल्स हैं उन्होंने इस्तेमाल कर रहे थे और उसी से फिर लोगों ने देखा और फिर इसके ये सारे टेस्ट किए और देखा गया कि जो उनकी बातें थी वो एकदम सही थी। तो इसी के साथ में ये जो आज का Euphorbiaceae फैमिली थी ये भी आज समाप्त होती है। और Euphorbiaceae बड़ी अच्छी फैमिली थी, तो हमने देखा कि इसमें इसमें ऑर्नामेंटल वैल्यू भी है, इसकी कमर्शियल वैल्यू भी है, इसकी मेडिसिनल वैल्यू भी है। तो कुल मिला के ये भी हम जान गए कि जो इतना बड़ा भगवान ने बना रखा है नेचर, और उसमें जो तमाम तरीके के प्लांट्स हैं उसमें अलग अलग खूबियाँ दी हुई हैं। बस वो ये चाहता ये है कि हम जो है, हमें क्योंकि सबसे अच्छा दिमाग दे रखा है दुनिया भर में, जितनी भी चीज़ें भगवान ने बनाई हैं उसमें सबसे बेहतर दिमाग इंसान के पास है। तो बस वो ये चाहता है कि आप इसको पहचानो और इसको अपने वेलफेयर के लिए इस्तेमाल करो और इनका नाश नहीं करना चाहिए, बल्कि क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें हैं जो हम बना नहीं सकते। हम कोई भी एक पौधा लेते हैं और उसको टिश्यू कल्चर में लगाते हैं तो हमें महीनों लग जाते हैं उसको ग्रो कराने में, जबकि ये नेचर में अपने आप चीज़ें होती हैं तो हमें उनकी वैल्यू समझ नहीं आती है। लेकिन जब आप कभी टिश्यू कल्चर का एक्सपेरिमेंट करेंगे तब आपको पता चलेगा कि एक प्लांट को लैब के अंदर उगा पाना कितना मुश्किल काम है, जो इतनी आसानी से चारों तरफ होता रहता है बिना कोई देखभाल के। तो ये कुदरत है और हमेशा हमें अपने नेचर की इज्जत करनी चाहिए, तभी हम इसमें सर्वाइव कर सकते हैं, क्योंकि हम इसका बहुत छोटा सा एक हिस्सा है। ये बात और है कि सब कुछ हमने, सब पे हम हावी हो गए हैं, लेकिन हमारी जो अहमियत है वो इसके लिए जो जैसे किसी और किसी ऑर्गेनिज्म की है वैसे ही उस एक ऑर्गेनिज्म हम भी हैं। तो we should respect our nature. Okay, thank you. अब आपके सवाल।